Hello friends, welcome to Brahmastra education. मैं सुयश आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे आप कोई भी फ्यूचर नोटिफिकेशन मिस ना करें। मैं आपके लिए यूज़फुल वीडियोस लाता रहूँगा जो आपको आपकी प्रिपरेशन में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाले हैं। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेक्चर लेकर आया हूँ जो कि है एडवांस्ड वर्ब्स के ऊपर। फ्रेंड्स, ये वर्ब्स बहुत ही ज़्यादा एग्जाम में रिपीट होते रहते हैं और अगर हम इनका मीनिंग या इनकी सेकंड या थर्ड फॉर्म ना पता हो तो हमें एरर फाइंड करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, या फिर हम सेंटेंस इंप्रूवमेंट में ये नहीं पता कर पाते कि हमें कौन सा ऑप्शन चूज़ करना चाहिए। फ्रेंड्स, मैं आपको around two hundred advance verbs करवाने वाला हूँ जो डेफिनेटली आपकी एरर डिटेक्शन और सेंटेंस इंप्रूवमेंट की स्किल्स को इम्प्रूव करने वाले हैं। फ्रेंड्स, ये इस lecture series का पार्ट वन है जो आज हम पढ़ने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। फ्रेंड्स, पहले कॉलम में है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और सेकंड कॉलम में उसका मीनिंग है, थर्ड कॉलम में उसका सेकंड फॉर्म है वर्ब का और फोर्थ कॉलम में उस वर्ब का थर्ड फॉर्म है, यानी उसका पास्ट पार्टिसिपल। तो चलिए friends, let's move to our first word. पहला वर्ड है अबाइड। इसका मीनिंग है दृढ़ता से पालन करना किसी भी चीज़ का। सेकंड वर्ब, इसका सेकंड फॉर्म है अबोर्ड और इस वर्ड की थर्ड फॉर्म है अबोर्ड या फिर अबाइडेड, दोनों यूज हो सकती हैं। चलिए फ्रेंड्स, सेकंड वर्ब पे मूव करते हैं, वो है एबडक्ट। इसका मतलब है अपहरण करना। इसका सेकंड फॉर्म है एबडक्टेड और इसका थर्ड फॉर्म है एबडक्टेड। चलिए फ्रेंड्स, अपने थर्ड वर्ड पे मूव करते हैं। हमारा थर्ड वर्ड है अबेट। इसका मतलब है कम करना या किसी चीज़ को घटाना। इसकी सेकंड फॉर्म है अबेटेड और थर्ड फॉर्म भी है अबेटेड। चलिए friends, fourth point fourth word पे मूव करते हैं। हमारा फोर्थ वर्ड है अडेप्ट। इसका मतलब है अनुकूल बनाना और इसकी सेकंड फॉर्म है अडेप्टेड और थर्ड फॉर्म भी है अडेप्टेड। हमारा नेक्स्ट वर्ड है अडहेयर। इसका मतलब है जुड़ना या चिपकना किसी चीज से। इसका सेकंड फॉर्म है एडहेयर्ड और इसकी थर्ड फॉर्म है एडहेयर्ड। चलिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट वर्ड पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट वर्ड है एडमिक्स। इसका मतलब है मिलावट करना या मिक्सचर करना। इसके सेकंड फॉर्म है एडमिक्स्ड और थर्ड फॉर्म भी है एडमिक्स्ड। नेक्स्ट वर्ड पे चलते हैं। नेक्स्ट वर्ड है हमारा एयर। इसका मतलब है हवा में सुखाना और सेकंड फॉर्म है एयर्ड और थर्ड फॉर्म भी है एयर्ड। चलिए फ्रेंड, नेक्स्ट वर्ड पे चलते हैं। नेक्स्ट वर्ड हमारा एम्यूज। इसका मतलब है मन बहलाना। सेकंड फॉर्म है एम्यूज्ड और थर्ड फॉर्म भी है एम्यूज्ड। चलिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट वर्ड पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट वर्ड है एप्रीहेंड।
इसका मतलब है समझाना, किसी को कुछ भी समझाना। और इसकी सेकंड फॉर्म है एप्रीहेंडेड और थर्ड फॉर्म भी है एप्रीहेंडेड। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट वर्ड पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट वर्ड है एसेंड। इसका मतलब है बढ़ना, आगे बढ़ना, ऊपर की तरफ बढ़ना, किसी चीज़ में एक्सेल करना। सेकंड फॉर्म है एसेंडेड और थर्ड फॉर्म भी है एसेंडेड। हमारा नेक्स्ट वर्ड है एसेस। इसका मतलब है किसी चीज़ का मूल्यांकन करना। इसका सेकंड फॉर्म है असेस्ड और थर्ड फॉर्म भी है असेस्ड। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट वर्ड पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट वर्ड है एस्टोनिश। इसका मतलब है चकित करना। इसकी सेकंड फॉर्म है एस्टोनिश्ड और थर्ड फॉर्म है एस्टोनिश्ड। हमारा नेक्स्ट वर्ड है एवर्ट। इसका मतलब है हटाना या किसी चीज को टालना। सेकंड फॉर्म है अवर्टेड और थर्ड फॉर्म भी है एवर्टेड। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट वर्ड पे मूव करते हैं। हमारा नेक्स्ट वर्ड है बैनिश। इसका मतलब है किसी को देश निकाला करना। हमारा सेकंड फॉर्म है बैनिश्ड और थर्ड फॉर्म है बैनिश्ड। हमारा नेक्स्ट वर्ड है बेयर। इसका मतलब है किसी चीज को प्रकट कर देना, रिवील कर देना। इसके सेकंड फॉर्म है बेयर्ड और थर्ड फॉर्म भी है बेयर्ड। चलिए फ्रेंड नेक्स्ट वर्ड पे मूव करते हैं। हमारा नेक्स्ट वर्ड है बियर। और सर बियर के दो मतलब होते हैं। बियर का एक मतलब होता है बर्दाश्त करना या किसी चीज को ढोना। उसकी सेकंड फॉर्म होगी बोर और थर्ड फॉर्म होगी बॉन्ड। और बियर का दूसरा मतलब होता है जन्म देना, जिसके सेकंड फॉर्म है बोर और थर्ड फॉर्म है बॉर्न या फिर बोन। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट वर्ड पे मूव करते हैं। हमारा नेक्स्ट वर्ड है बाइंड। इसका मतलब है बांधना। इसकी सेकंड फॉर्म है बाउंड और थर्ड फॉर्म भी है बाउंड। हमारा नेक्स्ट वर्ड है बिगेट। इसका मतलब होता है जन्म देना, पैदा करना। इसकी सेकंड फॉर्म है बिगॉट और इसकी थर्ड फॉर्म है बिगॉट या फिर बिगॉटन हम यूज कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट वर्ड पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट वर्ड है बिसीच। इसका मतलब है प्रार्थना करना या किसी से कुछ मांगना। इसकी सेकंड फॉर्म है बिसॉट और इसकी थर्ड फॉर्म भी है बिसॉट। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट वर्ड पे मूव करते हैं। हमारा नेक्स्ट वर्ड है बिफिट। इसका मतलब है किसी को शोभा देना, किसी को अच्छा लगाना, किसी को अच्छा फील कराना। इसकी सेकंड फॉर्म है बिफिटेड और इसकी थर्ड फॉर्म है बिफिटेड। हमारा नेक्स्ट वर्ड है बीहेड। इसका मतलब है किसी का सर काट देना और इसकी सेकंड फॉर्म है बीहेडेड और थर्ड फॉर्म भी है बीहेडेड। हमारा नेक्स्ट वर्ड है बेलो। इसका मतलब है डकारना या फिर गरजना। इसकी सेकंड फॉर्म है बेलोड और थर्ड फॉर्म है बेलोड।
हमारा नेक्स्ट वर्ड है बीथिंक। इसका मतलब है विचारना या कुछ सोचना। इसकी सेकंड फॉर्म है बी थॉट और थर्ड फॉर्म भी है बी थॉट। हमारा नेक्स्ट वर्ड है बीट्रॉथ। इसका मतलब है सगाई करना। इसकी सेकंड फॉर्म है बीट्रॉथेड और थर्ड फॉर्म भी है बीट्रॉथेड। हमारा नेक्स्ट वर्ड है ब्रॉडकास्ट। फ्रेंड्स, ये वर्ड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि मैक्सिमम लोगों को लगता है कि सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म में ई डी लगा देंगे, लेकिन नहीं, इसका मतलब होता है प्रसारित करना और इसकी सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म दोनों ही है ब्रॉडकास्ट। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट वर्ड पे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट वर्ड है बिड। इस वर्ड के भी दो मीनिंग है। पहला मीनिंग है नीलामी में बोली लगाना और उसकी सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म दोनों बिड है। और जब बिड का मतलब होता है किसी को आमंत्रित करना तो उसकी सेकंड फॉर्म होती है बेड और उसकी थर्ड फॉर्म होती है बिडन। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट वर्ड पे चलते हैं, कैनवस। इसका मतलब है पक्ष प्रचार करना। फ्रेंड्स, जैसे नेता लोग अपना प्रचार करते हैं उसको कैनवसिंग बोला जाता है और सेकंड फॉर्म होगी इसकी कैनवस्ड और थर्ड फॉर्म भी है कैनवस्ड। नेक्स्ट वर्ड है हमारा कैपिचुलेट। इसका मतलब है आत्मसमर्पण करना। इसकी सेकंड फॉर्म है कैपिचुलेटेड और थर्ड फॉर्म है कैपिचुलेटेड। हमारा नेक्स्ट वर्ड है कास्ट। ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसकी फर्स्ट फॉर्म और सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म तीनों ही सेम है। इसका मतलब है फेंकना, गिराना या त्यागना और इसकी सेकंड फॉर्म है कास्ट और थर्ड फॉर्म भी है कास्ट। हमारा नेक्स्ट वर्ड है सर्टिफाई। इसका मतलब है प्रमाणित करना। सेकंड फॉर्म है सर्टिफाइड और थर्ड फॉर्म भी है सर्टिफाइड। हमारा नेक्स्ट वर्ड है चैटर। इसका मतलब है व्यर्थ की बातें करना। सेकंड फॉर्म है चैटर्ड और थर्ड फॉर्म भी है चैटर्ड। और हमारा नेक्स्ट वर्ड है चर्प। इसका मतलब है चहचहाना। वैसे बेसिकली चर्प हम यूज करते हैं बर्ड्स के लिए भी, चिड़ियाँ चहचहाती हैं। सेकंड फॉर्म है इसका चर्प और इसका थर्ड फॉर्म भी है चर्प। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट वर्ड पर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट वर्ड है चूज। इसका मतलब है चुनना, पसंद करना। फ्रेंड्स इसके सेकंड और थर्ड फॉर्म में एक ओ कम आता है तो आपको ये चीज़ याद रखना है। इसके सेकंड फॉर्म में चोज और थर्ड फॉर्म में चोजन। हमारा नेक्स्ट वर्ड है क्लींस। इसका मतलब है अच्छी तरह से साफ सफाई करना और इसका सेकंड फॉर्म है क्लींस्ड और थर्ड फॉर्म है क्लींस्ड। हमारा नेक्स्ट वर्ड है क्लिंच। इसका मतलब है कील गाड़ना। सेकंड फॉर्म है क्लिंच्ड और थर्ड फॉर्म भी है क्लिंच्ड। हमारा नेक्स्ट वर्ड है क्लीव। इसका मतलब है किसी चीज़ को खंडित करना या फाड़ देना और इसके सेकंड फॉर्म क्लोव है। क्लोव होगा तो थर्ड फॉर्म भी होगी क्लोवन। अगर सेकंड फॉर्म क्लेफ्ट है तो सेकंड थर्ड फॉर्म होगी क्लेफ्ट और इसकी अगर सेकंड फॉर्म क्लीव्ड है तो उसकी थर्ड फॉर्म होगी क्लीव्ड। तो ये भी आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
नेक्स्ट वर्ड है हमारा क्लच, जिसका मतलब है पकड़ना। सेकंड फॉर्म है क्लच और थर्ड फॉर्म है क्लच। हमारा नेक्स्ट वर्ड है कोक्स, इसका मतलब है किसी को बहलाना, फुसलाना। इसकी सेकंड फॉर्म है कोक्स्ड और थर्ड फॉर्म भी है कोक्स्ड। हमारा नेक्स्ट वर्ड है कॉम्प्रीहेंड, इसकी मतलब है पूरी तरह समझ लेना किसी चीज़ को, और इसका सेकंड फॉर्म है कॉम्प्रीहेंडेड और थर्ड फॉर्म है कॉम्प्रीहेंडेड। हमारा नेक्स्ट वर्ड है कॉन्कर, इसका मतलब है एकमत होना, और इसका सेकंड फॉर्म है कॉन्कर्ड और थर्ड फॉर्म भी है कॉन्कर्ड। हमारा नेक्स्ट वर्ड है कॉन्डोल, इसका मतलब है खेद प्रकट करना। सेकंड फॉर्म है कॉन्डोल्ड और थर्ड फॉर्म है कॉन्डोल्ड। हमारा नेक्स्ट वर्ड है कॉस्ट। ये भी फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसकी भी फर्स्ट और सेकंड और थर्ड फॉर्म सेम है। इसका मतलब है खर्च होना या लागत होना जो होता है, जो भी खर्च हुआ है, और इसका सेकंड फॉर्म है कॉस्ट और थर्ड फॉर्म भी है कॉस्ट। और आज के लेक्चर का हमारा लास्ट वर्ड है क्रीप, इसका मतलब है रेंगना। इसकी सेकंड फॉर्म है क्रेप्ट और इसकी थर्ड फॉर्म भी है क्रेप्ट। फ्रेंड्स, इसी के साथ हम आज के लेक्चर के एंड पर आ गए हैं। अगर आपको आज का लेक्चर पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और फ्रेंड्स, आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आज के लेक्चर का पीडीएफ मिल जाएगा, तो आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं फर्दर रिवीजन के लिए। Thank you and have a nice day.